ये फ्रेंट्स तो आज हम बनाएंगे स्वीट और वह काफ़ी टेस्टी अच्छा लगता है और आप इसे कभी भी बना सकते हैं तो यह है मूँफली की कतली जैसे हम काशु कतली बनाते है वैसे ही तो इसके लिए हमने ली हैं मूँफली जैसे हमने पहले भून लिया हैं और तो थोड़ी सी ठंडी हो जाये उसके बाद में आप उसकी स्कीन निकाल सकते है भूंकर तो इसके आमने यह त्यार रखा हुआ है भूंकर शक्र और गी तोड़ा सा तो सबसे पहले में एक निक्सर जार में हमारी मॉंखफली लेंगे और इसे हम एकदम पाउडर फर्म में क्रश कर लेंगे तो एकदम पाउडर हो जाना चाहिए तो हमने क्रश कर लिया है और आप जब क्रश करेंगे तो इसमें से ओईल निकलेगा तो इसके लिए ऐसा होगा पर आप इसे क्रश कर लिचे एकदम पाउडर जैसा तो हमने कल लिय निकाल लेते हैं तब देख सबते हमने निकाल लिया है ऐसा होगा तो आप टेंशन मत लीजिए इसमें से ओइल निकलता है पीनट्स में से इसलिए ताकि एकदम मस्त बनेगी आपको यह अच्छ लगेगी अब हम जास नी बनाएंगे तो इसके लिए हमने यह कफ शकल लिया है और हमने एक कप शक लिया है तब हम इसमें यह डेट कप पानी डालेंगे तो जिससे आपनी शकर को मेजरमेंट किया हूँ वह डेट कप पानी ले लिए अब हम शकर को मैट होने देते हैं इसे मिलाते रहे है आप देख सकते हमारी काफी शकर मेल्ट हो चुकी है हमें इसे एक तार की चास नी हूँ वैसी बनानी है तो मैं आपको बताऊंगे अब देख सकते हैं हमारी चास नी ऊबल चुकी है इसम थोड़ा स्वा निकाल के चैक कर लेते हैं आप देख सकते हैं इसमें तार बन रहा है तो यह हो चुकी है अब हम इसमें डाल देंगे हमारे क्रश किया हुआ मुफली एक गोला जैसा बन जाए तक तक इसमें रखना है अब देख सकते हैं हो चुका है हम इसे नीचे ले ले लेते हैं एक ग्रीश को हमने घी से औरेडी ग्रीश करके रखा हुआ है इसमें हम यह हमारा डाल देंगे मिश्रा तो इसमें अच्छे से फैला लेंगे पूरी डिश में तो और जोड़ा था विखा जाए ग्रीश करके चाहिए इसे उपर से अच्छे से आम एसे इसे दबा देंगे और उपर से थोड़ा साग्षों आए गया तो इसमें शाइनिंग भी आ जाएगी इसे आधा कंटे के लिए धंडा होने के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से कट करने के लिए और अच्छे से सेट हो जाए थोड़ा सा गरम हो तब हम इसमें इसे काट लेंगे आपको जैसे पसंद हो वैसे आप काट सकते चाहिए स्कुर में काटे या या काजु कुतली के शेप में जैसे आपको पसंद हो वैसे आप इसे काट लेजिए यह ठंडा हो चुका है इसम निकाल लेते हैं तो यह आराम से निकल जाएगा तब देख सकते हैं यह अमने डीश में भी तयार करका रख दी है अब इसे फास्ट में खा सकते हैं और रेगिलर ताप इसे खा ही सकते हैं तो तयार है हमारी मौंग फॉल्ट लिकी कतली यह वीडियो आप खुछी लगे हो तो लाइक कीशे श्ट्रेट कीचर मेरी चनल को सब्स्ट्राइक कीशें कर दो लगे हमारी मौंग लिवार गलिपड़ श्राइक कीशें दोस्ट्राइक कीशें